गुड मॉर्निंग बच्चों, क्लास UKG, सब्जेक्ट मैट्स क्योशी नमबर वान है आपका राइट काउंटिंग 51 to 90 कल हमने किया था 51 to 80, आज हम करेंगे 51 to 90 इधर देखिए, आपको लिखने के साथ साथ बोलना भी है 51 51, 52 52, 53 53, 54 54, 55 55, 56 56, 57 57, 58 58, 59 59, 60 60 61 61, 62 62, 63 63, 64 64, 65 65, 66 66, 67 67, 68 68, 69 69, 70 70 71 71, 72 72, 73 73, 74 74, 75 75, 76 76, 77 77, 78 78, 79 79, 80 80 81 81, 82 82, 83 83, 84 84, 85 85 85, 86 86, 87 87, 88 88, 89 89, 90 90 यह हो गई आपकी कांटिंग 51 to 90 आपको अपनी नोटबुक में सुन्दर राइटिंग में यह जैसे लाइन टच करके मैंने लिखा है नीचे की लाइन टच हो नीचे यह नंबर से ऐसे ही आपको करना है क्योशन नंबर टू है आपका वाट कम्स आफ्टर नंबर आफ्टर नंबर में मैं पहले भी बताया आपको नीचे की डिजिट देखते हैं 36, 36, 36 का आफ्टर नंबर इसके नीचे क्या है 37, 37 36 का आफ्टर नंबर क्या हुआ 37, हम यहां क्या लिखेंगे फिर 37 इस तरह से अब देखिए 48, 48 48 का आफ्टर नंबर क्या है इसके नीचे क्या आता है 48 के नीचे 49, 49 तो हम क्या लिखेंगे 49, 49 अब देखिए 59, 59 59 का आफ्टर नंबर क्या होगा 60, 60 तो हम क्या लिखेंगे इसके नीचे 60, 60 अब देखिए 6, 7 67 67 की नीचे क्या आता है ये 7 है न 6, 8, 68 67 का after number क्या हुआ 6, 8, 68 7, 4, 74 74 की नीचे क्या आता है 7, 5, 75 74 का after number क्या हुआ 7, 5, 75 8, 0, 80 80 का after number क्या होगा 81, 81 51, 51 51 के नीचे क्या आता है 52, 52 तो हमने क्या लेखा 51 के नीचे 52 अब देखिए 72, 72 72 के नीचे क्या आता है 73, 73 72 का आफ्टर नमबर क्या हुआ 73, 73 33, 33 33 के नीचे क्या आता है 34, 34 33 का आफ्टर नमबर क्या हुआ 34, 34 85, 85, 85 85 के नीचे क्या आता है 86, 86 85 का आफ्टर नमबर हुआ 86 इसकी आप डेली प्रैक्टिस करिए और यह होमवर्क मेरे वाट्सप नमबर पर सेंड करिएगा ओके